मेरे पास आप रहे तो जिस तरह से हम देखते के रैपिड इनिक्राइब मुझा रहे हम अरह से मुझा लगा छोह हमारा फूचर है वोस बीडा जाओ मेरे नहीं धर हम से चल्चराइब इनिक्राइब आप डूचराइब में लेख़ना, य्री अजाओ दर्वाण जात्या, क्या विए प्रतीरव के रहे हम वहाद रहे हैं तब तर क्या होता है, या या आपरोश प्रफेशनल या दॉक्टर्स करते है, वहां से भी एक रिस्पांट साथ होता है, थो अजिए फोर रीतिता है। पार कि छूब अन्म आपक एस इम्यार्ट को में सेटिंग ऑट छोटायं के इसे बाई। जले जाएंगे किए सब्सक्राइब दोगुबसिंग में एक सब्सक्राइख बाता हो समय करें। नहीं मैं पहले हुआ हम इक्षाइजा चा खरिकला कंष्वीर पॉरिव लात कहला है। यह दो चीज़े हैं, मैं audiologist हूँ as well as speech therapist हूँ अगर हम उसको चीज़ करेंगे, जैसे आपने पूली पुछ हाँ, audiology is related to hearing और speech is related to the speech environment जैसे आपने आज कहा कि as a speech therapist, आज में अगर 10 दिन में 10 patients देखा हूँ I'll see patients 10 में से 4 लोगं को speech delay है तो speech delay का mostly जैसे आप अल्मुस हर जगा आज पता है, screen time हम कहते हैं या भी screen time क्या है, screen time मोबाइल भी हो सकता है, it can be television also So usually जो speech में आते हैं, हम दो चीज़े देखते हैं एक होता है reception, बूसरा होता है expression reception is like, I'll give a very simple example, मेरे पास अगर यह phone है जब तक मुझे इसकी understanding नहीं, यह phone नहीं है, I won't be able to express, यही phone है तो कभी को भी मोशली हम क्या देखते है, screen time क्या से बच्चे में reception भी problem होती है और expression भी problem होती है अपनी terminology में हम कहते है, that is a mixed delay तादार भी सफर हो रही है, that is a Roosan वाली population जब वह हमारे पास counselling के लिए आते हैं, उनका यही बूरना है, that sir, we have overloaded with home work पहले तो school में हमें काम दिया जाता है, second यह हमें फिर गर assign होता है, WhatsApp में हमें messages आती है, वो नहीं कर पाता है थर्ड यह हमारे जो play time था, वो भी चला जाता है, because रात की 11-12 बजे तक हम फोन भी काम करते रहते हैं अब जहां पर यह tendencies होते हैं, क्योंकि बच्चों की temperamental tendencies different होते है definitely dormant ने easy करने के लिए phone का वो यूज करते है, technology का यूज करते है अब उनके पास रिसोर्स है नहीं, तो वो फोन को इस्तिमाल करते हैं, वो home वर कोई पेंडिंग रहते हैं, वो काम नहीं करते हैं instead of that, they jump into the YouTube, they jump into other apps, they jump into the games जिस चीज़ के वाज़े से क्या होता है, उनकी development effect होने लगती है So again this thing, वही मैंने का कि, anxiety and all these psychological issues because of phone, which adult sense में पाया गया है, और लवर कोपिलेशन के अगर बात करेंगे तो developmental effect is बहुत ज़्यादा है अब अब पात करेंगे, हमारे पास अभी almost 50-50 प्लस रोल है, जिनको speech delay है और उसमेंसे मैं को और उसमेंगा, I will say 100% wear situation जिनको screen time है but I will say majority around 70% cases ऐसे हैं, the history जो है that is screening time on Bad habits आता है, bad habits it can be from, वह गेम में ज्यादा होता है, वहां पे free fire होता है, वहां पे fight होता है, aggression होता है sensory problems, sensory problems जो हमारे 5-7 अशार उसमेंस आर उसमेंस होता है, वह effective होता है ऐसी बच्चे जब effective होते है, तो उनका जो हम सकते हैं पेरेंटे सरी रेपूट करता है, कि हम इसको meat का piece देते हैं या हम इसको solid item देते हैं, यह नहीं खापाता है, यह बहर फैंक पाता है यह खाने में बहुत वीक है, चूजी और पिकी है, यह चीजों को smell करता है, यह सिर्फ सेमी solid foods खाता है यह सिर्फ स्यादा liquid के तरफ होता है, solid foods नहीं होता है, वह क्या होता है कि उसको, जो oral, औरो-मोर्टर functioning हम उसको कहते हैं, वह पूरी effect होते है बचा जब कुछ चबाने लगता है, उसके दामतों में sensation होता है, इरिटेशन होता है, इसलिए वह थो करता है, यह कुछ बच्चों में आपने क्या देखिए, उनमें बहुत ज़्यादा रूलिंग होते हैं, यह रूलिंग के वाज़े से भी क्या होता है, यह बहुत बहुत है, हम speech therapist, यह ऐसी चीज नहीं है, कि आपने दवाई दे दी and within half an hour आपने उसमें यह prognosis देखिए, यह gradually होता है, कहता है, प्रिजर्वन्स प्रिवेल, सबरकफल निटा होता है, but depend होता है कि बच्चा हमारे किस एज में यहां पर आया है, early intervention के अगर बच्चा two to three years के एज मे पास आता है, उसका prognosis बहुत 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 होता है, हम हमेशा believe करते है, realistic expectations जो हम बच्चों को, parents को देते हैं, अगर बच्चा two to four years के, उसके response बहुत अच्छे होता है, कोई बच्चा गर मेरे पास 8 साल का आएगा, obviously the prognosis will be very good. बच्चों में notice करते हैं, they play different characters, characters क्या होता है, like हमने यहां पर एक बच्चा देखा कि वो जब आता है, तो अपनी ही दुनिया में होता है, वो खुल से बाते करते हैं, पुरा detached होता है from this world, हम उनको बलाते है, they don't show the response करने, क्या problem है, क्या नहीं करना, यह तरवां से क्या होत पर रिसर्च में एक पढ़ रहा था कि शायद in the European countries or abroad, कि मोबाइल के access to use करने से बाइचु में आप ब्रेंटुमर्स पाइए, प्रेंटुमर्स पाइए, पोस्ट कोविट, एक बच्चा एक स्टोरी नहीं कर पाया, बाहर क्या, तो वो भी रिज़र है, screen time उसको ज्यादा पट वही अगर आप चीज़ कहते हैं, excess of everything is bad, ठीक है, तो सेमे अगर आप एक फोन एक बच्चे को आदा गंटा या उससे ज्यादा देते हैं, तो पेरन शुड़े है, वाई डाटुमर्स पाइटुमर्स पाइटूमर्स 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 पा